हेलो नमस्कार साथियों, welcome to royal study. दोस्तों SSC GD Constable 2024 के स्पेशल एग्जाम का नेक्स्ट एनालिसिस आपके लिए लेकर आ चुके हैं। आज 28 फरवरी 2024 को हम 4th shift का एनालिसिस आपके लिए लेकर आ चुके हैं। इससे पहले हम 3rd shift यानी कि शिफ्ट 1 2 3 यानी कि अब तक 3 शिफ्ट हम आपको दे चुके हैं आज की। और अगर आपने ये वीडियो नहीं देखे हैं आज की तीनों शिफ्टों के तो आप जरूर से देख लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी अच्छे खासे क्वेश्चन हमने आपको कवर करवा दिए हैं। इस वीडियो के पीडीएफ के लिए एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल और ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। गाइज आज हमें जो क्वेश्चंस मिले हैं काफ़ी अच्छे खासे क्वेश्चंस आज मिल चुके हैं। सुनील ठाकुर जी, इसके अलावा अंकित बराला जी, इसके अलावा अखिल सिंह गहरवार जी जो कि इंदौर से हैं, नेहा मिश्रा जी जो कि उड़ीसा से हैं। तो इन सभी लोगों ने काफ़ी अच्छे तरीके से क्वेश्चंस बताए, यहाँ तक कि इन्होंने एग्जैक्ट 100% ऑथेंटिक आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं पूरे बीसों में से बीसों क्वेश्चंस हमें बता दिए कि ये एग्जाम में क्वेश्चंस हमारे आए थे, है ना। तो वो सारे क्वेश्चंस हमने यहाँ पर लेकर आ चुके हैं आप सभी के लिए। आप सभी इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और आगे आने वाले दिनों में अगर आपका भी एग्जाम है तो सेम इसी तरह से आप भी पूरे के पूरे क्वेश्चन जरूर से बताएं ताकि हम आपको 100% सटीक एनालिसिस दे पाएं। गाइस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। जीके जीएस करंट अफेयर से अब हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा टी बाला सरस्वती। देखिए ये जो क्वेश्चन है इससे पहले वाले शिफ्ट में ही हमने बता दिया था कि क्वेश्चन आपका बनेगा, आप याद कर लीजिएगा, है ना। और लगातार क्वेश्चंस बन रहे हैं तो हम आपको पहले ही सारी चीज़ें ऑलरेडी डिटेल में ही कवर करवा चुके हैं। गाइस जो भी क्वेश्चंस बन रहे हैं वो सारे हम ऑलरेडी आपको डिटेल में कवर करवा चुके हैं। कोई ये नहीं कह सकता कि ये क्वेश्चंस हमने पढ़ाया नहीं है, सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी हम आपको कवर करवा चुके हैं। वहीं से आपके क्वेश्चंस लगातार आ रहे हैं। आपके 20 तारीख से लेकर अगर आप हमसे जुड़े हुए हैं तो आप यकीन मानिएगा कि पूरे क्वेश्चंस हमारे हाथों से या आपके जो वीडियो देखें उनमें से ही निकले हुए क्वेश्चंस आ रहे हैं। टी बाला सरस्वती का संबंध किससे है ये पूछा गया, भरतनाट्यम आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनका जो पूरा नाम है तंजोर बाला सरस्वती है, जिन्हें बाला सरस्वती के नाम से जाना जाता है, और एक भारतीय नर्तकी थी, भरतनाट्यम का प्रदर्शन ये करती थी। और इस शास्त्रीय नृत्य शैली की उत्पत्ति दक्षिण भारतीय राज्य तमिलनाडु में हुई है, ध्यान रखिएगा। बाद में बाला सरस्वती एक लोकप्रिय नर्तकी बन गई और उन्हें गोरी अम्मा, गोरी अम्मल या चिन्नाया नायडू के मार्गदर्शन के साथ कडम्पा पिल्लई के अधीन संरक्षण मिला। बाला सरस्वती को भरतनाट्यम को दुनिया में लोकप्रिय बनाने का श्रेय दिया जाता है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है जाकिर हुसैन किस वाद्ययंत्र से संबंधित है। गाइज ये क्वेश्चन अब तक 4 से 5 बार आपका पूछा जा चुका है। कल भी ये क्वेश्चन बना था, आज भी बना है और I think इससे पहले वाली शिफ्ट में भी ये क्वेश्चन हो सकता है बना हो, है ना। तो जाकिर हुसैन जो है ये किस वाद्ययंत्र से रिलेटेड है? तबला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तबला संगीतकार, संगीत रचयिता, तबला वादक, संगीत निर्माता, अभिनेता उस्ताद जाकिर हुसैन खान। तो ये सारे हैं। ये अगर इनमें से आपको ना मिले और तबला तो ये मिल जाएगा संगीत रचयिता, तबला, इसके अलावा अभिनेता, है ना। तो ये सारी चीज़ें ये हैं।
उस्ताद अल्लाह रक्खा के सबसे बड़े पुत्र जो तबला वादक थे ये 1988 में पद्मश्री इनको मिला, 2002 में पद्म भूषण इनको दिया गया, 1990 में संगीत नाटक अकादमी का पुरस्कार भी इनको मिल चुका है और 1999 में संयुक्त राज्य अमेरिका की कला के लिए राष्ट्रीय अध्यक्ष अक्षय निधि अक्षय निधि से राष्ट्रीय विरासत फेलोशिप प्राप्त इन्होंने की है। तो ये सारे सम्मान इनको दिए जा चुके हैं जाकिर हुसैन साहब को। हमने कल भी इनके बारे में डिटेल में आपको एक एक चीज़ें कवर करवाई थी। अगला जो क्वेश्चन बना है ये बना है पश्चिम बंगाल राज्य की नृत्य शैली कौन सी है, तो छऊ है, ये ऑलरेडी हम आपको पढ़ा चुके हैं। गाइस अब तक के जो तीन क्वेश्चन हमने कवर कर लिए, तीनों के तीनों क्वेश्चन आपके सेम टू सेम इससे पहले वाले जो वीडियोस हैं उनसे निकल कर आ रहे हैं, यानी कि कोई भी नया क्वेश्चन अभी तक यहाँ पर देखने को नहीं मिला है। पश्चिम बंगाल राज्य की नृत्य शैली छऊ हो जाएगी। छऊ जो नृत्य शैली है पूर्वी भारत में प्रचलित एक मुखौटा नृत्य है। छऊ बेसिकली पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और झारखंड तीन राज्य से जुड़ा हुआ एक लोक नृत्य है और ये अलग अलग राज्य में अलग अलग, जैसे सरायकेला, मयूरभंज छऊ, इस तरह से अलग अलग स्टेट के लिए अलग अलग ये छऊ होता है। यह एक आदिवासी मार्शल डांस है, है ना, और ये जो ज़्यादातर वसंत उत्सव में चैत्र उत्सव के दौरान होता है, जो तेरह दिनों तक चलता है और पूरा समुदाय इसमें भाग लेता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के अंतिम पंचवर्षीय योजना कौन सी थी, यानी कि भारत की जो अंतिम पंचवर्षीय योजना थी कौन सी थी? बारहवीं पंचवर्षीय योजना भारत की अंतिम पंचवर्षीय योजना थी। बारहवीं पंचवर्षीय योजना भारत की अंतिम आधिकारिक पंचवर्षीय योजना थी और इस योजना की जो अवधि थी ये 2012 से 17 तक चली थी। बारहवीं पंचवर्षीय योजना की पहली प्राथमिकता यह सुनिश्चित करते हुए अर्थव्यवस्था को तीव्र विकास की ओर वापस लाना था कि विकास समावेशी और टिकाऊ दोनों हो। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन बना है रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष से। रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष जया वर्मा सिन्हा। देखिए यहाँ तक चार क्वेश्चंस तक हमारे वीडियो से ही सीधे सीधे क्वेश्चंस ऑलरेडी हमने जो बताए वहीं से सीधे आपके अभी तक बने हैं। क्लियर है, चौथा क्वेश्चन भी चार क्वेश्चंस अभी तक हो चुके हैं, काउंट करके रखिएगा पूरा एक एक चांस हम डिटेल में आपको बताएंगे। अब रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष ये ऑलरेडी एग्जाम टाउन पर हम आपको करंट अफेयर में कवर करवा चुके हैं। जया वर्मा सिन्हा करेक्ट आंसर रहेगा। सरकार ने जया वर्मा सिन्हा को रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष नियुक्त किया है। यह विभाग के लिए शीर्ष निर्णय लेने वाली संगठन की प्रमुख है और श्रीमती जया वर्मा सिन्हा इनका पूरा नाम है और इस 118 वर्ष पुराने बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष है, है ना, जिन्होंने इसे संचालित किया है। रेलवे बोर्ड का गठन हुआ था 1905 में। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया है ये लिंगानुपात से पूछा गया है। ऑलरेडी आपका ये क्वेश्चन हम आपको कवर करवा चुके हैं, यानी कि अभी तक जो चार पांच क्वेश्चन है ये ऑलरेडी आपके सीधे सीधे कॉपी आ रहे हैं, यानी कि ऑलरेडी हम इनको कवर कर चुके हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का लिंगानुपात आपसे पूछे नौ सौ तिरतालीस है। 2011 की जनगणना जनसंख्या जनगणना में यह पता चला था कि 2011 में भारत में जनसंख्या अनुपात प्रति 1000 पुरुषों पर नौ सौ तिरतालीस महिलाओं का है। प्रति 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या का वर्णन करने के लिए लिंगानुपात का उपयोग किया जाता है और भारत में महिलाओं की जनसंख्या का पता लगाने के लिए लिंगानुपात एक महत्वपूर्ण स्रोत है और भारत में पुरुषों की तुलना में महिलाओं का अनुपात क्या है ये इससे पता चलता है लिंगानुपात से। तो पांच क्वेश्चंस अभी तक हो चुके हैं। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन बना है अंतर्राष्ट्रीय एमी पुरस्कार 2023 किसे मिला?
तो ये प्रोफेसर थलापिल प्रदीप को मिला है। गाइस देखिए दो क्वेश्चंस आपके करंट अफेयर से सीधे सीधे अभी तक हमें मिले हैं। दो क्वेश्चंस मिले हैं, एक वर्तमान में कौन क्या वाला क्वेश्चन है और एक ये आपका अवार्ड वाला है, पुरस्कार वाला। तो पुरस्कार वाला वीडियो भी हमने एग्जाम टाउन चैनल पर आपको दिया है ऑलरेडी, अगर आपने कवर कर लिया होगा तो आपके जितने भी करंट अफेयर के पुरस्कार से क्वेश्चन बन रहे हैं सारे वहीं से आपके निकल कर आ रहे हैं, एक भी सिंगल आपका क्वेश्चन वहां से बाहर नहीं जा रहा है। अंतर्राष्ट्रीय एमी पुरस्कार 2023 जो मिला है ये प्रोफेसर थलापिल प्रदीप को मिला। 20 नवंबर 2023 को न्यूयॉर्क में इंटरनेशनल एमी अवार्ड 2023 समारोह का आयोजन किया गया था। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास में रसायन विज्ञान विभाग में प्रोफेसर थलापिल प्रदीप इनको प्रतिष्ठित एनी अवार्ड से सम्मानित किया गया, जो ऊर्जा और पर्यावरण के क्षेत्र में वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए उच्च सम्मानित वैश्विक मान्यता है। अगला जो क्वेश्चन है वो इस तरह से है कि प्राचीन भारतीय दार्शनिक के अनुसार कितने तत्व हैं? तो पांच तत्व हैं। पांच तत्व कौन कौन से हैं? तो प्रारंभिक भारतीय दार्शनिकों ने पदार्थ को पांच मूल तत्वों के रूप में वर्गीकृत किया। पंच तत्व जिनको बेसिकली बोला जाता है, वायु, पृथ्वी, अग्नि, आकाश और जल, ये पंच तत्व हैं और उनके अनुसार सजीव या निर्जीव सब कुछ इन पांच मूल तत्वों से बना हुआ है। अगला क्वेश्चन है, कृषि उपज का वह भाग जो किसानों द्वारा बाजार में बेचा जाता है उससे क्या कहते हैं? तो उसे विपणित अधिशेष बोला जाता है। कृषि उपज का वह भाग जो किसानों द्वारा बाजार में बेचा जाता है विपणित अधिशेष कहलाता है। विपणित अधिशेष कृषि में विपणन योग्य अधिशेष एक फसल के अधिशेष का प्रतिनिधित्व करता है जिसे लाभ के लिए बेचा जा सकता है। जब एक किसान अपने खेत को बनाए रखने और संचालित करने की लागत को पूरा करने के लिए अपनी फसल बेचता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, 1930 में गांधी जी ने दांडी मार्च किस कारण किया था? नमक कानून कर के विरोध में किया था। ये क्वेश्चंस भी ऑलरेडी हम आपको कवर करवा चुके हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन से रिलेटेड दांडी मार्च वाला जो क्वेश्चन बना था उस दिन हम आपको पूरा कवर करवा दिए थे, है ना। तो अब तक छह क्वेश्चंस आपके हो चुके हैं, काउंट करके रखिएगा आप। 1930 में गांधी जी ने दांडी मार्च किस कारण, तो नमक कर जो है इसके विरोध में किया था। मार्च 1930 में महात्मा गांधी के प्रसिद्ध दांडी मार्च ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की। 12 मार्च 1930 को गांधी जी साबरमती से अरब सागर पर डांडी के तटीय शहर तक अठारह माफ कीजिएगा अठहत्तर अनुयायियों के साथ 241 मील की यात्रा पर निकल गए थे और वहां गांधी जी और उनके समर्थकों को समुद्री जल से नमक बनाकर ब्रिटिश नीति की अवहेलना करनी थी। तो ये चीजें हैं। अगला क्वेश्चन जो बना है ये बना है स्विमिंग में उल्टा तैरना या फिर तैराकी में उल्टा तैरना किसे कहते हैं या डैश को कहते हैं। तो बैक स्ट्रोक इसको बोला जाता है या फिर आपको बैक क्रॉल इसको कहा जाता है। तो आपको जो वर्ड मिला था बैक स्ट्रोक ऑप्शन में मिला था, बैक स्ट्रोक आपका करेक्ट आंसर रहेगा, इसको बैक क्रॉल भी कहा जाता है। देखिए एफ I N A द्वारा शासित प्रतिस्पर्धी प्रतियोगिता में उपयोग किए जाने वाले चार तैराकी स्ट्रोक में से एक बैक स्ट्रोक या बैक क्रॉल है जो पीठ की तरफ से तैरना होता है। तैराकी की कीमत पर तैराकी की कीमत पर आसानी से सांस लेने का लाभ मिलता है, जो यहाँ देखने में असमर्थ होते हैं कि किस तरह इस तरह से तैरते समय वे कहाँ जा रहे हैं। अगला जो क्वेश्चन है इस तरह से पूछा गया, आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है या किसे माना जाता है? एडम स्मिथ आपका करेक्ट आंसर रहेगा। एडम स्मिथ को आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है। उनका काम एक औद्योगिक समाज के भीतर नैतिकता, बाजार और पूंजीवाद के यांत्रिकी की अवधारणा की व्याख्या करना है। और उन्होंने स्वहित प्रतिस्पर्धा, आपूर्ति और मांग और एक मुक्त बाजार में श्रम के संबंध का वर्णन अपनी पुस्तक वेल्थ ऑफ नेशन में किया है। क्लियर है? इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है समानता का अधिकार से कौन सा अनुच्छेद से कौन सा अनुच्छेद में आता है। ये भी ऑलरेडी हम आपको कवर करवा चुके हैं, कितने क्वेश्चन हो चुके हैं I think आपने काउंट कर रखा होगा। अनुच्छेद 14 से 18 के अंतर्गत आता है समानता का अधिकार। ध्यान रखिएगा, हम सीधे सीधे आपको ये क्वेश्चंस बता रहे हैं जो ऑलरेडी हम आपको पढ़ा चुके हैं, जो ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं, या फिर जिनसे आपकी एग्जाम में ऑलरेडी क्वेश्चंस बन चुका है और वापस से वो क्वेश्चंस रिपीट हुआ है, है ना। तो समानता का अधिकार अनुच्छेद 14 से 18, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 14 से 18 कानून के समक्ष समानता का अधिकार प्रदान करता है। 14 और 14 से 18 कानून के समक्ष समानता का अधिकार से संबंधित है। ध्यान रखिएगा। अनुच्छेद जो 15 है ये क्या कहता है? ये कहता है कि राज्य किसी भी नागरिक के साथ उसके धर्म, जाति, लिंग, नस्ल, जन्म स्थान आदि के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। अगला जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन है महावीर स्वामी से रिलेटेड। महावीर स्वामी कौन से तीर्थकार थे? जैन तीर्थकार थे। तो ये जो तीर्थंकर थे तो ये चौबीसवें थे, चौबीसवें नंबर के महावीर स्वामी चौबीसवें तीर्थंकर थे, एक महान शिक्षक थे। कहा जाता है कि उन्होंने जैन धर्म का प्रतिपादन किया था। उनका जन्म वैशाली के निकट कुंड ग्राम में हुआ था और उनके बचपन का नाम था वर्धमान। अगला क्वेश्चन है टेबल टेनिस खेल कहाँ खेला जाता है? क्लियर है? या फिर घर के अंदर खेले जाने वाला खेल कौन सा? तो टेबल टेनिस है। तो टेबल टेनिस जो खेला जाता है घर के अंदर खेला जाता है, इंडोर गेम है, आउटडोर नहीं है ये। कैरम, टेबल टेनिस और शतरंज घर के अंदर खेले वाले जाने वाले खेल हैं, और घर के बाहर जबकि क्रिकेट है ना, फुटबॉल वगैरह इस तरह के जो हैं ये घर के बाहर खेले जाते हैं, जो कि आपको ऑलरेडी ये चीज़ें पता ही है। अगला क्वेश्चन है विधान परिषद की अधिकतम सदस्य संख्या उस राज्य की विधानसभा की सदस्य संख्या की कितनी होती है? तो ये एक बटा तीन होती है, ध्यान रखिएगा। विधान परिषद की अधिकतम सदस्य संख्या उस राज्य की विधानसभा की सदस्य संख्या का एक तिहाई या एक बटा तीन और न्यूनतम चालीस निश्चित है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है पदार्थ की कितनी अवस्थाएं हैं? तो पदार्थ की चार अवस्थाएं, ठोस, तरल, गैस और प्लाज्मा। क्लियर है? परमाणु या पदार्थ परमाणु और अणुओं नामक कणों से होता बना होता है। ब्रह्मांड में सब कुछ पदार्थ और ऊर्जा से बना होता है। पदार्थ वह है जिसे द्रव्यमान होता है और स्थान घेरता है, वो पदार्थ होता है। पदार्थ की चार प्राकृतिक अवस्थाएं हैं, ठोस, तरल, गैस और प्लाज्मा। इसके अलावा ये प्राकृतिक है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा तो कई सारी है, आठ है कुल मिलाकर ऐसा तो, पर यहाँ पर प्राकृतिक अवस्थाएं आपसे पूछी गई थी तो चार है। अगला क्वेश्चन ही, नई आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे को जाना जाता है या फिर किस मॉडल पर बेस्ड थी, किस मॉडल, कौन सा मॉडल था ये? तो एलपीजी मॉडल था। अगर यूं कहे तो उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। जून उन्नीस सौ इक्यानवे में नरसिम्हा राव सरकार में समय ने भारत की अर्थव्यवस्था को एक नई दिशा दी। इस दिशा को उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण एलपीजी के रूप में पूरे देश के आर्थिक सुधारों के रूप में लागू किया गया था और इसे ही एलपीजी मॉडल के नाम से जाना जाता है। तो नई आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे एलपीजी मॉडल आपसे पूछा है किस मॉडल पर आधारित थी या कौन सा मॉडल था ये, तो एलपीजी मॉडल था, एलपीजी आपको ऑप्शन में मिला था। अगला क्वेश्चन है अनियमित जमा योजना विधेयक को कब पारित कर दिया गया? 2019 में संसद में अधिनियमित जमा योजना विधेयक 2019 को सर्वसम्मति से पारित कर दिया गया था। तो ये उन्नीसवां क्वेश्चन है। बीसवां हमारा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अर्थव्यवस्था ये इकोनॉमी की परिभाषा क्या है? अर्थव्यवस्था उत्पादन, विवरण एवं खपत की एक सामाजिक व्यवस्था है। यहाँ किसी देश या क्षेत्र विशेष में अर्थशास्त्र का गठित चित्र है, ध्यान रखिएगा। और यह चित्र किसी विशेष अवधि का होता है। उदाहरण के लिए अगर हम कह सकते हैं समसामयिक भारतीय अर्थव्यवस्था, तो इसका तात्पर्य होता है वर्तमान समय में भारत की सभी आर्थिक गतिविधियों का वर्णन, है ना। तो इस तरह की ये चीज़ें हैं। और गाइस 21 नंबर का जो क्वेश्चन हमने डाला है, ये निम्न में से कौन सा कथन सही है, ये बता रहे थे कि रीजनिंग का है, हो सकता है जीके में भी ये बना हो क्योंकि कथन यहाँ पर लिखा हुआ है, वर्ड है, तो वो बता रहे थे कि रीजनिंग का है, इसको लिखा हम श्योर नहीं है, हो सकता है जीके में भी आपका बना हो, है ना। तो कथन एक आपका बना था, क्वेश्चन था आपका निम्न में से कौन सा कथन सही है, और कथन था पहला पूजा वस्त्राकर निशानेबाज, कथन दूसरा कुलदीप यादव क्रिकेटर, है ना, क्रिकेट से संबंधित है, क्रिकेटर है। तो इस तरह से इनमें से बताना है कौन सा सही है। इनमें से आपका जो दूसरा है ये सही है, कुलदीप यादव ये क्रिकेटर है। पूजा वस्त्रकार जो है ये निशानेबाज दे रखा है, तो ये निशानेबाज नहीं है, ये क्रिकेटर है, ये भी क्रिकेटर है, क्रिकेटर है, ये भी क्रिकेटर है, यहाँ पर ये तो गलत हो जाएगा, दूसरा सही हो जाएगा, सही पूछा है तो सही हो जाएगा इस तरह से। देखिए पूजा वस्त्राकर जो है इनका जन्म 25 सितंबर को वो उन्नीस सौ निन्यानवे को एक भारतीय क्रिकेटर है, ये मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश के लिए खेलती है। क्लियर है। उसने चार प्रथम श्रेणी, 25 लिस्ट ए विकेट क्रिकेट और 17 महिला टी ट्वेंटी मैच खेले हैं। कुलदीप यादव की बात करें तो भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी है जो घरेलू क्रिकेट उत्तर प्रदेश के लिए खेलते हैं और इन्होंने अपने टेस्ट क्रिकेट करियर की शुरुआत ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम के खिलाफ 26 मार्च 2017 से की थी। तो इस तरह के क्वेश्चंस आज के एग्जाम में आपके पूछे गए, सारे के सारे questions with answer with options के साथ में हमने आपको डिटेल में बता दिया कि किस तरफ आपका आज का पैटर्न गया है। गाइज आज का जो पैटर्न आपका गया है ये धीरे धीरे आपके जो क्वेश्चंस बन रहे हैं ये डिफिकल्ट होता जा रहा है, क्योंकि इकोनॉमी से ज़्यादा क्वेश्चंस आपके बनने लगे, करीबन दो से तीन क्वेश्चंस आपके सीधे सीधे इकोनॉमी से अब बनने लगे हैं, है ना। और थोड़ा सा पैटर्न भी अब चेंज देखने को मिल रहा है, तो आपका जो पैटर्न है लगातार चेंज हो रहा है, है ना। तो आप इसके अकॉर्डिंग आगे की तैयारी करें। जो टॉपिक आपके एग्जाम में बनने लगे हैं, जैसे कि अर्थशास्त्र या इकोनॉमी से रिलेटेड क्वेश्चंस बनने लगे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप उनके ऊपर आप कमांड करिएगा, है ना। तो उस तरह से आपको आगे की रणनीति तैयार करनी होगी ताकि आप अच्छे से सारी चीज़ें को कवर कर पाएँ। इस वीडियो की एक और बात हम कहना चाहेंगे कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए हमारी ये सीरीज है गाइस, अगर आपने इसमें इनरोल नहीं किया है तो कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। हिंदी की बात करें गाइस, हिंदी का पहला क्वेश्चन है बनारस का तत्सम पूछा है आपसे, वाराणसी आपका हो जाएगा। झोपड़ी का पर्यायवाची आपसे पूछा है, झोपड़ी का पर्यायवाची क्या होगा? मड़ई इसको बोला जाता है, बेसिकली कुटिया भी होता है।
पुष का छोटा घर या सबसे आनंददायक स्थान, ये सारे जो हैं ये झोपड़ी का पर्यायवाची वर्ड है, याद रखिएगा। गद्यांश एक आपका पूछा गया था, ध्यान रखिएगा, पांच क्वेश्चंस बने थे उसे, वाक्य शुद्ध से दो क्वेश्चंस बने थे, अनेकार्थी से एक क्वेश्चन बना है, पर्यायवाची से दो क्वेश्चन, रिक्त स्थान से दो क्वेश्चन बने, मुहावरे से एक क्वेश्चन बना है, विलोम शब्द से दो क्वेश्चन बने, लोकोक्ति आपकी आई है तत्सम तद्भव से एक क्वेश्चन आपका बना है। मैथ्स में मेंसुरेशन यानी क्षेत्रमिति से दो क्वेश्चन बने, सरलीकरण से दो क्वेश्चन आपके पूछे गए, नंबर सिस्टम से एक क्वेश्चन, इसके अलावा एसआईसी से दो क्वेश्चन, औसत से आपके तीन क्वेश्चंस बने हैं, आयु से क्वेश्चन बना है, अनुपात से एक क्वेश्चन है, एलसीएम एचसीएफ से एक क्वेश्चन है, लाभ हानि से दो क्वेश्चन है, समीकार्य से दो क्वेश्चन है, प्रतिशत से एक से दो क्वेश्चन आपका पूछा गया, रेलगाड़ी से एक क्वेश्चन बना, चाल दूरी से भी आपका एक क्वेश्चन बना है। इसके अलावा रीजनिंग में बात करें गाइस तो रक्त संबंध यानी ब्लड रिलेशन से एक क्वेश्चन था, कोडिंग डिकोडिंग से दो क्वेश्चन, पजल से क्वेश्चन था, सिटिंग अरेंजमेंट से दो क्वेश्चन, पेपर कटिंग से एक क्वेश्चन बनाए, नंबर सीरीज से दो क्वेश्चन पूछा गया, लुप्त संख्या से एक क्वेश्चन था, आकृति से एक दो से तीन क्वेश्चन, कथन निष्कर्ष से एक क्वेश्चन, मिरर इमेज से क्वेश्चन आपका बना था, दिशा निर्देशन वाले क्वेश्चंस बने, पांच से एक क्वेश्चन बना, अल्फाबेट सीरीज से भी आपका एक क्वेश्चन बना है। यानी कि कुल मिलाकर जीके का हमने पैटर्न आपको बताया है कि किस तरीके से यहाँ पर चेंजेस देखने को मिला है। बाकी हिंदी, मैथ्स और रीजनिंग इन तीनों सब्जेक्ट की अगर हम बात करें गाइस तो यहाँ पर कोई ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिला है। जो टॉपिक आपके पूछे जा रहे हैं लगातार वही टॉपिक आपको देखने को मिल रहा है, इसमें कोई भी चेंजेस अभी तक देखने को नहीं मिला है। बाकी जीके वाला जो पोर्शन है इसमें धीरे धीरे चेंजेस देखने को हमें मिल रहे हैं, धीरे धीरे ईजी से आपका जो पेपर है ये टफ होता जा रहा है, तो आप उसके अकॉर्डिंग आगे की चीज़ों को कवर करिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको जो एनालिसिस है उसकी हेल्प लेना है और उसके अकॉर्डिंग जो चीज़ें आपके एग्जाम में बन रही है उसकी मदद से आप उनको कम प्रिपेयर कर पाएंगे एग्जाम से पहले, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को एग्जाम में अटेम्प्ट कर पाएंगे या सॉल्व कर पाएंगे। क्लियर है? तो ये सारी चीज़ें हमने आपको कवर करवाई है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर से करिएगा। और गाइस आपका भी आने वाले दिनों में एग्जाम है तो आप हमें नंबर पर अपने क्वेश्चन जरूर सेंड करें जब भी आपका एग्जाम हो, ताकि हम आपको सबसे सटीक और सबसे एग्जैक्ट एनालिसिस दे पाएँ। इस वीडियो के पीडीएफ के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। क्लियर गाइस? और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। तो मिलते हैं हमारे कल के फर्स्ट शिफ्ट के एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।